नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आप सभी को मेरे channel royal music of bagpipe पे। दोस्तों आज भी मैं एक नई वीडियो के साथ लौट आया हूं और इस वीडियो में आज हम सीखने वाले हैं एक्सरसाइज नंबर 7 यानी कि स्केल नंबर 7। एक व्यूअर्स ने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि सर प्लीज़ बजा के अपलोड करिए, तो मैं इसे भी आज बारीकी से सिखाऊंगा। आशा है कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। और ये जो स्केल है हम धीरे धीरे करके एक एक कदम में कैसे बजाया जाता है वो आज हम सीखेंगे। ठीक है दोस्तों, जो स्केल हम स्केल नंबर 7 बजा रहे हैं उसका टाइम सिग्नेचर है 2-4, यानी कि एक पैर पे एक क्रचेट, दूसरे पैर पे एक क्रचेट। क्रचेट आपको अभी समझ में नहीं आएगा, बाद में मैं अगली वीडियो में सिखाऊंगा। चलिए दोस्तों आज स्केल नंबर 7 सीखते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको पहले कदम में बजाना है। देखा, अब आपको थोड़ा समझ में नहीं आया होगा क्योंकि मैंने स्पीड बजाया। आपको क्या करना है, ये स्केल नंबर 7 में 3 जो फिंगर है इनका आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले ये, उसके बाद ये तीनों। अगर ये तीनों को एक साथ बजाया जाए तो ऐसे बजता है। देखा दोस्तों, ऐसे बजाया जाता है। तो यही लगेगा 7 नंबर स्केल में। चलिए दोस्तों, सबसे पहले 1 नंबर कदम यानी कि लेफ्ट से शुरू होता है, आपको लेफ्ट से शुरू करना है। चलिए दोस्तों, पहला कदम में आपको बजाना है लेफ्ट में। देखा दोस्तों, अब दूसरे कदम में आपको रखना है ऐसे। पहला कदम में आपको पहले ए रखना था लंबा, और उसके बाद ये 3 ग्रेस बजाना है। ठीक है, पहला और दूसरा कदम हम बजाते हैं। चलिए दोस्तों, देखा, बहुत ही इजी है और आपको भी समझ में आ रहा होगा। अब हम तीसरा कदम बजाते हैं। देखा, और अब हम चौथा कदम बजाएंगे डी, और पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा कदम हम बजाएंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
ऐसे बजाना है। अब हम पांचवा और छठा नंबर बजाएंगे, यानी कि 5 कदम बजाएंगे और 6 कदम बजाएंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पांचवा और 6 नंबर में ऐसे बजाना है। First, second, third, fourth, fifth, six, 6 number तक हम बजाएंगे। 6 नंबर कदम तक, 6 कदम तक हम बजाएंगे शुरू से लेकर। ठीक है दोस्तों, पहला कदम 6 कदम तक हमने बजाया। अब सातवां और आठवां बजाएंगे हम। ठीक है दोस्तों, सातवां में आपको करना है, आठवां में बस ये तीनों बजाना है, तभी 7 नंबर ग्रेस लगेगा। फिर से सातवां और आठवां बजाएंगे, आठवां, और 9 और 10 कदम बजाएंगे हम, फिर से 10। अब 11 और 12 बजाएंगे, 12, 13 और 14, 14, लास्ट 15 और 16 बजाएंगे। देखा दोस्तों कितना इजी था। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं, स्केल बजाने से पहले आपको जो एक्सरसाइज मैं अपलोड करता हूं वो एक्सरसाइज को आपको रेगुलर बजाना है, तो आपका जो ये उंगली जो फिंगर है ये खुल जाएगा और आप अच्छे से मार्च बजा सकेंगे। सबसे पहले आपको पता ही होगा ये ए कहा जाता है इसे। उसके बाद धीरे धीरे कैसे सीक्वेंस से उठेगा, उसके बाद B, C, D, E, F, G, फिर से हाई ए, फिर से जी, एफ, ई, डी, इसके बाद सी, बी, ए। इसी में सिर्फ 7 नंबर स्केल जो तीनों ग्रे से लगाना है। चलिए हम शुरू से लेकर लास्ट तक अब बजाते हैं। ठीक है, ये था scale no 7। दोस्तों अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो आप कमेंट सेक्शन में आप मुझे पूछ सकते हैं। और एक व्यूअर्स ने 16 नंबर स्केल भी मुझे रिक्वेस्ट किया था और मैं इसे भी जल्द ही कल ही मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है दोस्तों। और आपको अगर कोई भी समझ में नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगले वीडियो के साथ फिर लौटते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।